नमस्कार, पीपी नियूस लाइन के प्राइम टाइम में आप सब का स्वागत, मैं हूरजनी अनुभव, आए सबसे पहले नज़र डालते हैं आज दिंबर की परमुक सुर्खियों पर जमुकश्मीर का बजट विकास के साथ लोगों की उमीदों को पूरा करेगा, कहा सांसद जुगल किशोर ने के अंदर सरकार ने जमुकश्मीर के लिए खजाना खोलते हुए रिकार्ड 11,12,950 करोड का बजट किया पेश अब उदुपूर और कुपवाडा में खुलेंगे दो मेडिकल कॉलेज तीन देशक से अधिक समय से पाकिस्तान प्रायोचित आतंगवास से निपटने और जमुकश्मीर में शांती विवस्ता बहाल रखने पर सरकार का खासा जोर है इसके लिए बजट में ग्रह विवाग को साड़े दस हजार करोड रुपे से अधिक का प्रावदान किया गया है बिजली एवं स्वास्ते सेवाएं भी प्रात्मिक्ता पर हैं ताकि प्रदीश के हारनागरी को बिजली तथा स्वास्ते सुविदा मुहिया करवाई जा सके ग्रामीन विकास सडको वो पुलों के निर्मान पिश्वी बागवानी का भी बज़र बढ़ाया गया है जमू कश्मीर 1990 के दर्शक से ही आतंगवाद को जेल रहा है अनुचे 370 हटने और जमू कश्मीर के केंदर शासित परदेश बनने के बाद से राजे की कानून विवस्था में सुधार आया है लेकिन पाकिस्तान यहां शान्ती के महोल में खलल पैदा करने की लगातार साजिशे कर रहा है कश्मीर के साथ ही जमू समवाग में भी आतंगी घटनाओ को अनजाम देने की लगातार कोशिश हो रही है चुट्टी पर गर आने वाले जवानों की हत्या रोकना पूरे समाज की सामू ही किसमेदारी है उन्होंने ये भी का कि कुछ वर्षों में जिला आतंगवाद मुक्त और घाटे का सबसे शांतिपून खेतर बना है जबकि कुवाड़ा आतंगवाद और हिंसा से सबसे ज़्यादा परभावी था ऐसा इसलिए संबब हुआ है कि किस्थानी लोगों ने हिंसा को खारिच कर दिया है केंदर सरकार ने केंदर शासित जमू कश्मीर के लिए खजाना खोलते हुए रिकार्ड 11,12,950 करोड रुपे का बजट पेश किया है वितमंत्री निर्मला सीता रमन ने लोकसभा में केंदर शासित परदीश का तीसरा बजट सोंबार को पेश किया बीते वर्ष की तुल्ला में इस बार बजट में 4,000 करोड रुपे की बड़ोतरी की गई है साल 2021-22 के लिए 1.8 लाग करोड का बजट पारित किया गया है साल 2019 में अनुचे 375 को निरस्त करने और राजी को दो हिस्सों में विवाजित करने के बाद केंदर की ओर से इसे पेश किया गया ये तीसरा बजट है कुल 11,12,950 करोड रुपे के बजट में से 71,615 रुपे राजस्व खर्च और 41,335 रुपे पूंजी गत खर्च होगा राज कोशिय गाटा 8,970 करोड रुपे दिखाया गया है वर्च 2021 के लिए 18,860.32 करोड रुपे की अनुपूरक अनुदान मांगे भी सदन में रखी गई है बजट में शिक्षा को पहली प्रात्मिकता दी गई है शिक्षा के लिए 11,832.77 करोड के बजट का प्रावदान किया गया है पिछले वर्ष की तुलना में शिक्षा बजट का 6 गुना अधिक है पिछले बजट में शिक्षा के लिए 1873 करोड रुपे का प्रावदान किया गया था जमु कश्मीर के सांसर जुगल केशोर शर्मा ने कहा कि जमु कश्मीर का बजट विकास को गती देना है साथ ही लोगों की उमीदों को भी पूरा करने में मदद करेगा इस बजट से कश्मीर के इंदे दलों का निराश होना तो स्वावबिक है क्योंकि अब अनुचे 370 हटने के बाद से ही वेहाताश है अब तक ये दल बजट की रकम से अपना ही घर का विकास करते थे लोग सबब में जमो कश्मीर के बजट का पर बहस के दौरान भाशपा सांसत ने कहा कि प्रदेश में हो रहे हैं विकास से आम लोग खुश है अब फंड बरस्टाचार की भेंट नहीं चड़ता बलकि इसका इस्तेमाल धरातल पर होता है उन्होंने का कि अनुचिये 378 में सत्ता का धरुपयो करने वाले विकास के लिए आई रकम खा गए इन दलों ने परिवारवाद आतंगबाद भरस्टाचार वरिश्वत खोरी को शह दी तीन दशक से पाकिस्तान के युदका साबना कर रहे जमो कश्मीर में सुरक्षा, शान्ति और स्थित्ता की बहाली के साथ विस्तापित कश्मीरी पंडितों की कश्मीर वापसी केंदर वा परदेश सरकार की प्रात्मिकता है संसत में पेश किये गिए वर्ष दो हाजार बाइस, टेस के लिए जमो कश्मीर के वाजशिक बजट में केंदर सरकार ने इस वीशे पर खासा ध्यान दिया है कश्मीरी पंडितों के कल्यान और कश्मीर में उनके सम्मान जनक वापसी को ध्यान में रखा गया है जमू कश्मीर में 187 चिकिस्ता शिक्षा विबाग एक शेतर में बजट में इस बार उदुमपूर और कुपवाड़ा में दो मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे इसके लिए बजट में प्रावदान रखा गया है इन मेडिकल कॉलेजों के 2022-23 में खुलने से जमू कश्मीर में MBS की सीटें 1300 हो जाएंगी ने मेडिकल कॉलेजों से मरीजों को रेफर ना करना पड़े इसके लिए इन में डॉक्टर और सूपर स्पेशलिस्ट की संख्या को बढ़ाया जाएगा साल 2022-23 में साथ नर्सिंग कॉलेजों को पूरा करने का भी लक्ष रखा गया है नवजाज शिशू मृत्यू धर को दस से कम करने के लिए भी कारयोजना तयार की गया है इसके लिए नैशनल हेल्थ मिशन में उचित प्रावदान रखा गया है अब वक्त हो चला एक ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद मजबूते के पैचान ACC सीमेंट मैसर्स विशंदास जस्वाल एंड संस आथोराइस्ट स्टॉकेस्ट ACC सीमेंट 45 ट्रांसपोर्ट नगर जमू रंगीन खबरों की पर्थदर पर्थ होता है तक्षरा प्षरा बया करता है खबर के पीचे की कहानी पीर बंचाल से सब कुछ दिखता है ब्रेक के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ कल रेजिडेंसी रोड में एक कबार में आग लगने के बाद कुछ लोगों को सुरक्षित निकाला गया उन्होंने सेंट पॉल चर्च में रखा गया और हर तरह की सहुलियत भी महया करवाएगे वहां के सेंट पॉल चर्च के फादर रेव विजे कुमार ने बताया कि लोगों को बाहर सुरक्षित निकालने में डिस्टिक अड्मिस्टेशन ब्रेड क्रॉस और वहां की कॉम्मुनिटी का बहुत बड़ा हाथ है और आज उन लोगों को सुरक्षित यहां पर निकाला गया है इसी के बारे में अधिक जानकारी सांचा की सेंट पॉल चर्च के फादर रेव विजे कुमार ने गटना हुई है जो कुछ भी हम सब को इसके बारे में वालुम है तो इमिजेटली चर्च की और से एक्षन लिया गया सेंट पॉल चर्च जमु की और से कि हमने उनको चर्च में शिफ्ट किया बने डी एसपी साब शरत जी से और एसपी साब से बात हुई कि हमारे पास रिसोर्स हैं हम इनकी देखरे कर सकते हैं क्योंकि यह हमारा फर्च बनता है कि यह परदेशी है और हर तरीके से इनकी साहाईता करने के लिए सिर्फ चर्च ही नहीं पर अन्तू कम्यूनिटी भी आ रही है रेजिदेंस रोड से मार्किट के सभी आकर इनकी साहाईता में इस वक्त लगे हुए हैं लिट्स्टिक इडनिसेशन की और से इनकी साहाईता की जारी को Relaxed की यह और हमने ने को कह है और हमारी और से कोई दिक्कत नहीं जब तक आप यहां से पर रहना चाहते हम आगे एजों कीून की पूरी हम की अज़ों करेंगे ताकि यह लोग से जो inaccurate केस्वेश conference में नकित के गे जिसमें प्रेज़ेंट तन्वीर हुसेन ने कहा कि उनके बैनर का कुछ लोगों दोरा गल्थ इस्तेमाल किया जा रहा है उन्हों ने कहा कि ऐसे लोगों पर कानूनी कारवाही होनी चाहिए और उन्हों ने कहा कि बहुत जल्ड स्रीनगर में एक बड़ी conference होन और जो उसके प्रेज़ेंट पिछली बार उनकी प्रोटेस्ट किया था और आगे वह शायद गहरावद देने जा रहे हैं कि प्रोटेस्ट के उपर तो मैं सपस्ट जाना कर चाहता हूं कि कैज्वेल लेबर इंडिटर्ट का एक ही बैनर है जिसका मैं खुद प्रेज़ेंट हूँ वाइस प्रेज़ेंट तरक सुल साहब हैं कश्मीर इम्रान साहब हैं हमारे जहांगे साब जनरल सेक्टरी हैं करवाई की जाएगी क्योंकि आज जानते हम हम चाहते हैं कि हमारे प्रोग्राम के कोई भी प्रोग्राम जो यहां पर आलग से को लड़ता हो लड़े हमें इसों का इतराज नहीं है लेकिन हम सब से अपील करते हैं जितने साथी है यह की बैनर है जम्रुक्राइब करेंट का प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त और आप जुड़े रहीं पीपी न्यूस लाइन के साथ नमस्कार जम्रुम में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडरन टेकनोलिजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का खयार और हां हमारे यहाँ बढ़िया कॉलिटी के बेंड़ेड स्पेक्टिकल्स, संग्लासे और कॉंटेक्ट लेंसे मिलते हैं आपका भरोसे मंद एक ही नाम जम्रुम अप्टीशन्स गाधी नगायर जम्रुम अप्टीशन्स नई बस्ती जम्रुम अप्टीशन्स अंपला जम्रुम अप्टीशन्स त्रीकुटानगर